मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ और एक दो दवाएं बताता हूँ आपको बहुत अच्छी हमारे घरों में छोटी छोटी बीमारियां जैसे सर्दी सर्दी हो गई जुकाम हो गया क्या करें जी तो बहुत अच्छी दवा हल्दी हल्दी का दूद पियो हल्दी का पानी पीलो पानी बॉयल करो हल्दी डाल के चाई की तरह से पीलो हल्दी का दूद तो हम सभी जानते हैं सर्दी ठीक करता है खांसी हो जाए सर्दी के साथ खांसी हो जाए तो आदी आदी माने अद्रक अद्रक का रस ले लो थोड़ा पान का रस ले लो दोनों बरावर मात्रा में मिलाओ हल्का गरम करो शहद मिलाके पीलो ये खासी को ठीक कर देता है और खासी के साथ सर्दी को भी ठीक कर देता है और सूखी खासी को भी ठीक करता है कई बार खासी ऐसी हो जाए किसी को कि खासते खासते चहरा लाल पड़ जाए वूपिंग कफ चहरा एक दम लाल और खासी शुरू हो तो रुके ही ना दो-तीन मिनट खासते रहो ऐसी खासी में अदरक ले लो आदी और उसको भून लो आग में भूनो आग जलाओ गैस बर्नर पे उसमें अदरक को चिम्ते में पकड़ के भून लो जब वो भून गया तो उसको हल्दी में डाल दो हल्दी पाउडर पिसा हुआ हल्दी तो हल्दी उसमें चिपक जाएगी और वो हल्दी चिपका हुआ अदरक जैसे ही मूह में रखोगे एक मिनट में खासी बंद हो जाएगी एक ही मिनट इतनी बढ़िया दवा और एक दवा बताता हूँ आपको अपने घर में खासी की अनार है ना अनार इसको गरम करके खाओ वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है लेकिन अनार के दाने इनका या तो रस निकाल लो उसको गरम करके पी जाओ खासी ठीक करेगा या अनार के दानों को गरम करके खालो चबाके तो भी खासी ठीक करेगा